अए विच्चू कब रिस्ताम जाना दे बन दे नहीं देखे दफार कहीं दे मैं प्यादा हिको वले मयात बतूल दे चनदा ते जेंदे हेने आलात सुनी दे ओए जेंदे जिस समचूती रुदियानों का छिक दे हाथ ठक गए हेन भैनी दे कि बला या टाय मैं या मेरे इमान ने रोदा अफ्तार कीते कोई ये जा पाणिया जित जित वैंदा गिये बाभर्ली गई इमान टूर्दे टूर्दे कासं दियम्डी दे दरवा दे त्याय ए namad नवाद और भीबी कोंधा खोल सायन कोंधा खोले या मान नुख उनदी नुल्टिया यावादे सरदार क्या बान भिये यावादे कासं याती मोणा नुमनुट पाणियो मैं नुदार मिलило कि ब्ला बीबी ने वारस नू पकड़ के बिस्तर ते समाए आवादे बीबी आवला जिगर्दी छंड हो दिये मेरे जिगरे जो से के जरा कासिम नुचा मेरे सीने ते समा आवादे माद दिल्ले मन्दर डिखा मकीवे कासिम नुचा मकीवे आवादे कासिम नुचा नहीं जरूरे मन्दर डिखा नहीं जरूरे बीबी जनाबे कासिम नुचा मेरे मांदे सीने ते समाए या कासिम दिया खुलिया वादे बाबा त्वडा सीना क्यों गरमे जल्यावाद आए बाबा तो आडा सीना क्यों धर में याई मांदी कूक ये आलने तुँ तम सेने हे मेडी मोक गई आई ते आज नान के शेर विचाले ओए बाब आज दे इतुला तुँ वीर में देकूं आवे घेन गादी कूनाल आलन दाए दसे नाल याराम दे फुपिया कूं ते ए दरद रसी दागाले ओए खुल वैसिन पे कियां गलियां वे चुआ मेडी भैन उजडी दे वाले अवादे मेरा बच्ड़ा वाज हर केई नूई तुला दे जो मैं लहर मिल गई आए खिला कासिंदा उड़ दाल दे चोटियां हवा चुड़ दिया नियां आए पाकु सेंदे घर दे समने दोवे हाथ दरवादे ते मारेस आवादा चाचा बहरा में यतीम प्या होना किलाई में सारे सज्ड़म जगेद जगेद आवजना बेजे न भीया लिया दे दरवादे ती आए आपने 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 आपनुआ दे कासिम मंदालो शेंद सुत्तियों ये देडी आवे तेरा बाबा तादी मास्ते खड़ों खेंद किने जगे से वाली में बेगें तर्माले नार्मूला के हाव्या लियाले फुपीटागी ओर समर के मोसम गुजर गए ली फिरान उजहर मिल गई यह अजाईए सुचेंदे खड़े आए या जनाब जानब आली अलियावाद है कि अम्मा कल सूम मैंनू पानी दास्तावा भर दे जो मैं वुदू करके नमाज पड़ा किनू कासम दी कूंगा यह यह जनाब फिदा जल्दी ना लाए क्या डिठाए कासम रोंदा बैठाए आवादे बी बी जल्दी आव एक कासम दे रोंदा पिये मेरी साइं जल्दी ना लाई आवादे क्या बढ़ गी यही आले भुप यम्मा बिराद जहर मिल गई यही मैं यतीमों आवादा किला जल्दी नाल सारे परदादार आगें कालू इन्ना लिल्लाए विनहले राज्यों जनला तयारो है इमाम जनला चाक तुरन में कीमे पड़ा जल्दे बारु आएं सतर तीर इमाम दे जनले तवस्तो है कि वलाजे ले तीर लगें इमाम तन जनले त धने नाला ले नामा मेरा नफीस बिराएं वे नामारो में घिन में जा कि लाज इमाम ने इकक त जनाब हसन दे जनादे ते रख़एं बिया हाथ नाने दी जरीदू कीते आले गवारो इक दफा मैं नुवीर दफन करन दियो मैं वादा करेना मैं बतू दा पुतरा मैं अपरी कबर दी जान मगसा मैं पर दे सित दफन थी वैचा कि लाज मुझना बेगा दी दावडेन चल्दी ना लाएं आके मादे पैरांदे अत लाएं आवाले अम्मा अपणी चादर ने ओ जनाबे अम्मल बनी ने चादर निती जना बेना दी गंदी ना जाकिया के सेड़ दे पैरांदे रखिये आवाले अम्मा दी चादर ना वास्ताई दे उतलवार दे ओए मेरे माँ भिरादू तीर पे लगी देल ओए असी एक्टे गरीब हो गेंगा जो जना देच तीर पे लगी देल जो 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 को जो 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 था जो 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 हो जो आर ऐ少oa चली जो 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 हमया tyre ये इस आर्वार अभा सविंघा अभ嗎 आज मजलिस के बाद शबी तावु इमाम हसन परामत भूभी और मजलिस एजा मातम के बाद नियास का है तमामत होगा आप लोगों से इल्टपास है के प्रीश तश्रीव रखेगा आज के तबरुत के तमाम विसकॉंसस के लिए बावाज बलद आना इस सनवाद आज आज रहने के लिए दिल में है शबीर की सूरत और आईना बदलता नहीं तस्वीर की सूरत खस्नेनों नभी हैदरों जहरा है के सामें तफसीर के पैकर वे है ततहीर की सूरत और क्या जपते हैं दुशमन पे हबीव इबन मजाहिर जो मिषले कमा थे हो गए तीर इस सूरत महामद वाले महामद स्लवाद महामद वाले महामद मैं बादी अदब के साथ गुद्विस हूं गासनों मैली साब से झीवाइं नमजे सकता पहरें Muhammadu Ali Muhammad आन्हम्मद वाल मुहम्मद गुलं तर सलगार लाह। फातिहा रबन जिर्फ अग में आसने मुश्टानिखें अलसा आख बिल्लाही मिन श्शेटान लगीन रजीम बिस्म ल्लाही र्रह्मान र्रहीम अल्हंद बिल्लाही रब वालमीन वो बही नस्ताइन वहुब अल्मुएन वस्लात वस्लाम अला स्यदिल अन्भिया इब अल्मुर्सलीन स्यदिना वनभीना वशफिय अगनूबना वात बीब अलूबना वब अल्कासिम मुहम्मद वाल्हुमा स्यदिल मुहम्मर अल्मुर्दी मुहम्मर वालिह त्क्यिबिन प्काफरीन मसुमीन अल्मजलूमीन मुनचशबीन मुन्टजबीन अमा बादु फक्र्द वाल्ल्व तबारक वता आला sub indo by broth3rmax अजरू हो वनसरू हो वत्तपान नूर ल्लजी उन्जला माहो उलाइका हुमल मुफलिहुं सर्वाद। मुज़गाने मुथरा मुझवाने अजीज, पुरान इनकिन के सूरत अअराफ की 157 वी आये करीमा वर्स नंबर 157 का कुछ हिस्सा जो मैंने कल भी आपके खिद्मत में दिलावत किया और जिसके जिम्न में आज की ये गुष्टू भी आगे बढ़ेंगी इन्शाद्दा बतौफिक इलाही वबताईद मासुमिन अलहिमुस्लाथ वस्सलाम आये करीमा का तरजमा मैंने कल आपके खिद्मत में अर्स किया था और उसके बाद पसे मंदर भी बयान किया था कि इस आयत में काम्याब लोगों की अलामतें बयान की जा रही है और आयत उस वक्त की है कि जब हजरत मुसा की गौम बहग गई और उसके बाद उन्होंने तौबा की तौबा कुबूल हुई और अल्लह की तरफ से ये पैगाम आया कि हमने तौमें माफ कर दिया लेकिन हमारी रहमत खास है उन लोगों के लिए कि जो इत्वा करेंगे उस नभी का उस रसूल का जो नभी ये उम्मी है और जिसका दसकिरा तौरेत और इंजील में भी मौजूद है और उस नभी के इत्वा की शरायत क्या होंगी वो आगे बयान की गहीं कि वो उस नभी पर एमान लाएंगे नैंने अर्स किया कि एमान वो जो एमान लाने का हाख है और उसके बाद मन्जित आगे बढ़ेगी, इमान लाएंगे, इख्तिराम करेंगे, नुस्रत करेंगे उस नभी की और इत्वा करेंगे उस नूर का जो नभी के साथ नाजिए अगर इन शरायत पर पूरे उतर जाएंगे तो पिर यही लोग कामियाँ है इस आये करीमा के जिम में हमने जो गुस्तवू के मरहले कल तै किये उसका मवज़ और माहसल अगर चंद जूमलों में अर्स किया जाए तो वो यह है कि मैंने पहली बात यह अर्स की कि इत्वा नाम है इंतहाई दर्जे की मुहबबत और इंतहाई दर्जे की इताएत का जब यह दोनों चीज़ें जमा हो जाएं तो इत्वा बनता है और इत्वा के मरहलों में पहला मरहला इमान का है इमान वो नहीं कि जो जबानी तोर पर कल्मा पढ़ने से हासल हो जाता है और जिसके बहराल कानूनी तो अपफल इनसान मुसलमान है जो इसके साथ मुआमिलात किये जा सकते हैं अब इसको बेटी दी जा सकती है अब बाप मर जाए तो कानून विरासत के तहट इसको विरसा मिल सकता है ये कल्वा पढ़ने के बाद अपूख हासल हो जाते हैं लेकिन हकी एमान जो इनसान की शफ्सियत को तब्दील कर दे और जो अगर मौशरों मेराइज हो जाए तो मौशरों को तब्दील कर दे वो एमान उस वक तक हासिल नहीं होता जब तक कल्मा लब औ देहन से गुजर के खून के पत्रों तक ना पहुँच जाए और रगो रेशे के अंदर दाफिल ना हो जाए जब कल्मा ये सूरत अख्तियार करता है तो फिर शफ्सियत तब्दील होती है और फिर एक मौमिन इस मन्जिल के उपर पहुँच जाता है कि अब उसके सामने ना कोई नफा है ना नुक्सान है बस और बस अला की मर्जी है माभूत की मर्जी के लिए वो अपने पदम बढ़ाता है अब हर चीज उसे उस सफर से खरीब करती चली जाती है जो मैंने अर्ज किया कि सफर है नफ्स से कमाल तक का सफर पस्ती से बुलंदी तक का सफर फर्ष से अर्ष तक का सफर सरा से सुरया तक का सफर और इस सफर में जतना आगे बढ़ता चला जाएगा उतना वो अब्दीयत में मेराज हासिब करता चला जाएगा और अब्दीयत की ये मेराज उसे उस मनजिल तक रह जाएगी कि पिर स्यदुल मलाइका पीछे रह जाएगा इसके पड़म आगे वाल जाएगा सलवाद प्रभाद मुहम्मद वाले मुहम्मद इसके जिमन में कुछ बाते हैं सीरत रसूल अकरम के तालुख से कल मैंने आपके खिद्मत में अर्स की है अगर्चे बहुत ही तमहीदी गुफ्टगू थी और बहुत बहुत नाकाफी है इस इन चीज़ों को बयान करने के लिए जाहिरे कि ये तीन डोजा मजालिस के सिलसला है अगर्चे इसके बाद भी मैं आपके खिद्मत में हाजर हूँ लेकिन बारहल इस गुफ्टगू को अब यहां से जरा सा आगे बढ़ाते हैं चुकि आज की ये मखसूस मजलिस है इमाम हसन मुच्टगा अलेह सलाब रुस्सलाम से मुतालिय। असल में सीरत रसूल के बयान का हग दी अदा नहीं होता जब तक नाना के जिकर में नमासों को शामिल ना कर लिया जाए बड़ा खुशूरा शेयर है है तो एमाम अलेह खाब बरेवी साबका लेकिन बात बहुत प्यारी है वो कहते हैं कि मादूम नथा साय शाहिर सखलें बजाहिर तो रसूल अला का साया नहीं था और पेगंबर के मौजजात में एक मौजजा ये बयान किया जाता है जहां पेगंबर की सीरत बयान होती है गुश्टबू होती है खुश्यात और सिपात का जिकर होता है कि नभी अकरम का साया नहीं था और उसके जो असबाब मुक्तलिक बयान की है उसमें हमारे खुलमा एहल सुन्नत ने इस बात पर जोर दिया कि अगर अल्लह ने रसूल को साया अता किया होता तो साया या इनसां से आगे होता है या उस से पीछे होता है अगर आगे होता तो यकीनन रसूल का साया ही सही लेकिन रसूल से आगे होता तो अल्ला को मनजूर न था कि कोई मेरे रसूल से आगे जाए चाहे उनका अपना साया ही क्यों न हो ये भी एक पेगाम है कि जब साया आगे नहीं जा सकता तो कोई हमसाया आगे कैसे जासे को पर दोसरी बाद ये बयान की कि तो पर अब ये मुकिन नहीं था कि पीछे हो तो पिखं़र हमेशा अस masturb के साथ रहेंगे तो असराप कभी मेमना में होंगे कभी मحसरा में होंगे कभी पिखं़र की पहह भी करते हुए उनके निशाने पदम पर अपने निशाने पदम जमाते हुए उनके पीशे पीशे चल रहे होंगे तो अगर साया पीशे होता तो पर अस्हाब के कदम पढ़ जाते है और अल्ला को मनजूर नहीं कि मेरे नभी के साये पर ही किसी के कदम पढ़े अब यहीं से पहचानने के जरूरत है कि कुछ वो है कि जिनके साए पे कदम पढ़ना अन्ना को मनजूर नहीं और कुछ वो है कि जिने पेखंबर दोश के समार करके कहते हैं समार पढ़ना मारा जो बात बयान की यों कहते हैं मादूम नत्वा साय शाह सखलैन आधे से हसन बने थे आधे से हसेन पिर रसूल अल्ला का साया खायब नहीं था बलके रसूल अल्ला का साया हसन और हसेन की सूरत में हर वक्त उनके साथ मौजूद था वो यसी फिक्र को आगे बढ़ाते हुए फिर एक एल सुन्त आलिम का ही हवाला दे दूँ कि उन्होंने बयान किया कि शेख अब्दलदीस मौदीस लेल्बी बयान करते है कि साब बात यह है कि अल्ला हमें अपने पेगंबर को वो सिफात अता की थी कि जो सिफात साफ़का अंबियों को जुदा जुदा अता की थी उन सब को यगजा करके जात मुबारे के पेगंबर में जमा कर दिया यानि पेगंबर अकरेंग के अंदर वो सारी सिफात था का लेकिन बजाहिर एक सिफात थी जो अल्ला हमें अपने नबी को बजाहिर अता नहीं की वो क्यों अता नहीं की कि वो इसलिए अता नहीं की कि अल्ला हमें इससे पहले के बाद अंबिया को शहादत अता की लेकिन अगर पेगंबर को शहादत अता कर देता तो वकार इसलाम मजरू हो जाता वकार इसलाम को महफूँज रखना था लिएधा पैगंबर को शहादत अताने की लेकि शहादत भी नभी को अता करनी थी इसलिए कि पहले कि सारे अंबिया को जो सिफात दी ती उसमें शहादत मوجود थी ते थानाँ ने ये शहादत नबी को अता की मगर बराग रास अदाने की सिर्ल श attractions, मि उसके अंदर बैंन थरड़ाते हैं जब अल्लाँ ने पर उगर को शहादत अता की मगर नमासों के जरीय से एक को सिर्ल शहादत दी एक को जहरी शहादत दी ऐ हसन की शहादत शहादत में रसूल है यह हसन की शहादत शहादत रसूल है मैंने जा अब यहां तक लिख दिया तो अब कड़ मढ़ लोकिये नतीजा भी दे लिए दिए नतीजा इसका खुद बा-फुद निकल के सामने α जाएगा कि जब हसन की शहादत, रसूल की शहादत है, तो हसन का शायद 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 का श दो इनको इतने आरा मकाम से इस अदना जगा पर भेज़ दिया जिसे दुनिया कहते हैं। बेजा इसी लिए कि बंदों को जो सबसे वड़ी सिफ़त अहले वैत अलहे हमसलाम की है। जो मैंने करार्स किया कि इन्होंने बंदों को माबूत से मिला दिया। अगर पूरी जुदगी को खुलासा देखें हर जगा देखें तो बस एक मकसद है कि बंदों को आदाव बंदगी मिल जाएं। बंदों को ये मालूम हो जाएं। आप इसलिए मुलाहिदा फरमाएं। इतने बड़े बड़े फजाईल होते हुए जिने हम बहुत बड़े फज आए समझते हैं लेकिन असल में हमारी नजर में तो हर फजीलत बड़ी है इसलिए कि हम अपनी हैसियत से देखते हैं लेकिन उनों ने जिन फजाईल के उपर नाज किया वो फजाईल जब आपको नजर आएंगे तो नजर यही आएगा कि हर वो फजीलत जो बंदों को परव नाज अता कर सकती थी उसके उपर वो नाज करते हो नजर आए चुनाचे खैबर फता किया नाज नहीं किया खंड़ में कुले एमान बने नाज नहीं किया वो इसी तरह फजाईल देखते चले जाएं नाज किस बात के उपर किया ए मामूल मेरी इस्ज़त के लिए ये काफी है कि मैं तेरा बंड़ा हूँ मेरे फक्र के लिए ये काफिये के तु मेरा रब है बंदगी मिराज की तरफ ले जाती है बंदगी आगे बढ़ा तो इसी लिए ऐल्ला हमे जब इन हस्कियों को भेडा तो इन में से जमाने के इतिवार से नाम बदले हुए हैं अलग अलग शख विल्लियात मुख्तलिफ अद्वार में आपको नजर आएंगी यही वजा है हकीका देख है सक्की यही वजा है कि अल्ला हुने इन हस्तियों के नामों को भी अपने नामों से मुश्टक किया वो महमूत था इने मुहम्मद बनाया वो आला था इने अली बनाया वो फातिर समवाद था इने फातिमा बनाया वो मुसिन था इने हसन बनाया वो कदीम लिहसां था इने हुसैन बनाया वो माबूत था इने जैनलावदीन बनाया वो बाकिर अलूम था इने मुहम्मद बाकिर वो सादिक अलवात था इन्हें जाफर सादिक बनाया वो काजम अलगैस था इन्हें मुसा इकादिक बनाया उसे रिजा पसंद थी इन्हें अली रिजा बनाया उसे तक्वा महभूत था इन्हें मुहम्मल इतकी बनाया वो नपी मिज़ाइश का इने अली नपी बनाया वो असकरान शान का हामिल था इने हसन असकरी बनाया और वो खुद नजलों से गायब था लेहाँ आखी को खैबत के परते हैं सलावाट पढ़ने मुहम्मद वाले मुहम्मद लेकिन असल में सारे किरदार आख मुलाःजा फरमाएं इनकी जिन्दगी को देखने इनकी हयात-टयवा का मकस्द मुलाःजा फरमा ले तो असल में ये तसलसुल है एक दूसरे के किरदार का एक गोल्डन चेन है एक स्रुसल तुस्दाव है अली तसलसुल है किरदार मुहम्मद हुसین तसर्सुल है के तार हसन का सिर्सुला तसर्सुला हर तौर के अंगे नजर आएगा कि असलह वप्स का यसी तालीम को आगे वढ़ाना के जो पहले वाले में जोड़ी है और East ल sophisticated के जासराम कि करतें ने के लियर कारान की फित्मत मैं एंसन कामल की कि जो पत्यक किया कि डिम हैं क्या ये उचाय अगलिजए कि अने हैं कि बारओन की आयश की आतों तक महँंदू रख जाएं और इन शिफाद का कोई जामें दुनिया के अंदर मौजूद नहो इन सिफात का कोई मजहर शख्सियत के अंदर नजर ना आए तो नौज बिल्ला कुरान इससे कहानी की किताब बनके रह जाए लेहाद जितनी सिफात हैं उन सिफात का कोई जामे दुनिया में होना जरूरी है ताकि उस इनसान के नक्ष गदम को देख कर दूसरे लोग भी इनसाने नापिस से इनसाने कामिल तक का सफ़र प्रे कर सकें और लिए इसलिए एक बात आके सब्सक्राइब करूं आप मुझसे बहतर जानते हैं इस बात को मगर बच्चों के लिए कि जहनों महफूर रह जाए बार है हैवान को हैवान बने रहने के ल आए एक इनसान जिससे कभी इनसानों को देखाना हो तो उसके अंदर इनसानी सिफात पैदा नहीं हो सकती है इसलिए के इनसान हैवाने नक्ताल है इसे गदम गदम के उपर जरूरत है उन सीरतों की के जो ऐसी नूरानी सीरते हों कि अगर उनका एक जर्रा उनकी एक झ्खलक, उनकी एक किरन तमाम उम्मत के उपर पढ़ जाए तो सब के दिल मुनवर हो जाए इन्ही सीरतों मेंसे एक पाकी जा आस सीरत इमाम हसन मुस्तुबा अलेह सलाम किसी रहा है इर्प, सखावत, शुजार, अदालत, सखावत जितनी इंसानी सिफात आप तस्बूर कर सकते हैं उन सारी इंसानी सिफात को जब दरज़े कमाल पर पहुँचे हुए देखेंगे तो यह स्थां को नहीं जब उन स्थाव में यहाँ सिर्थ जड़ेंगे जब वो सिफात दिखरती हैं तो चुरसे क्यादे बनती हैं जब वो सिफात सीरत में ड्रटी हैं तो महम्द erw veteran की शफियात बनती है यही बजहाएं कि आप मिला के देख ले में एक मुमिन का तसमूर पेश किया है कि अधिकी मुमिन कौन होता है तो बार बार इस बात को बयान किया आपको बहुत जगाई बात नज़राएगी उनके खलाम में कि वो बयान करते हुए नज़राते हैं हर लखजा-ए-मुमिन की नई यान नई शान रफ़तार में गुफ़तार में अल्ला की बुरहान कहारी और गफारी और पुद्दूसी और जवरूत आप देखें कि क्या है अल्ला की से बात है लेकिन एक आम इंसान में और एक मुमिन में एक कल्मगों में एक मुसल्मान में एक हकीकी उस शफ्स में कि जसने कल्मे को अपने खुन के खत्रों तक पहुँचा दिया उसमें फर्ग क्या है कि एक आम इंसान जो तस्वर चला आ रहा था कि चार अनासिर से मिलके बुनता है अगर्चे अरभाब फैम उतानिश मौजूद है जो अप साब तश्रीव एक एक इमाम इजाफर साजित अल्हें सलातु असलाम में तारीख एंसानियत में पहली मरतबा इमाम ने बज़रिया दिया इमाम ने बताया कि अन्य बपरात को बलत पहनी हुई थी ये चार अनासिर नहीं हैं ये चार गरों हैं जिसके अंदर बहुत सा अनासिर मौजूद है राच्पूरी प्योटिक के विलाब के सामने मौजूद ये कितने अनासिरां इमान में लेकिन एक तसब्र चला था कि चार अनासर नियैंका शार नहीं कि आम इंसान बनता है लेकिन मॉमिन वह चार Яनासिर कों से जिन से मिलके बनता है अनासे ने कहारी, घफारी, बुद्दूसी, जब रूती है जब ये जब मुसल्मान बनता है, तब मुमिन बनता है और इसके बाद तो जो कुछ अबमान ने कह दिया अगर उसको आप गोर करें कोई और कह देता तो फत्वा लगा दिया जाता जिसके बाद जो कुछ आप फत्वा लगा जेता का कोई यो होता यह राज किसी को नहीं मालूम के मौमिन खारी नज़र आता है रखीसत में कुरान कुरान की सिफात बताई हुई इनसाने कामिल की जब बिखरती हैं मैंने अर्स किया तो फिर पर परान की आयतों में जा बजा नज़र आती है परान के सूरों में वो शक्सियत नज़र आती है परान कोई एक पिस्सा कहाली की किताब नहीं है परान में जिन वाकिया को महफूस किया उन वाकियात के महफूस करने का मफस्द क्या था वो अगर ने रिकनाए तो नेजर बलागा पढ़े मुला उसके अंदर रिशाद फर्माते है वो वसीयत जो अपने फर्जन इमाम हसन अलहीं से लाम को की सिर्फियन से वाकियाते हैं जो नेजर बलागा में मौझूद हैं लेकिन खास तोर पर उस वसीयत के अंदर बयान करते हुए करते हैं कि ऐए मेरे लाल मैंने साबगा सीरतों को पढ़ा उम्मतों की दास्ताने पढ़ी इतना इनके उपर खोरो फिकर किया कि गोया मैं भी इनी में से एक हो गया ये मकस्द है इन वाकियात को रखने का कि जब इन वाकियात को सुनो पढ़ो तारीख सामने आए तो तारीख पढ़ने के बाद तारीख में जब दो करदार नजर आएं जब दो forces नदर आएं जब दो कुवतें सामने हो एक हग की ताकत एक बातिल की ताकत तो अपना मुहासवा करो और अपने आप से यह सवाल करो कि अगर मैं उस दोर में होता तो मेरा मुझूदा किरदार मुझे कहा ले जाता है यहें असल मकसद किसलिए यह वाकिया रखे गए और ना अगर वाकिया रखना मकसूल होता तो एक लाग चौबिस हजार अंबिया नाम भी सबके मौझूद नहीं एक नभी का किस्सा इतना ज्यादा कि तकरीबन 35 जड़ा एक हाफिस साथ से एक मरतबा वेरी बात होने दी मैंने का भाई माशालला आपने हिप्स किया बड़ी नेमत है जो आपको मिली किया दुशवारी आती है हफ्सकर ने जह लगए यह जनाब मुसस बड़ा परिशान करते हैं 121 सूरे के अंदर ने को Ahabans का इतनी पहली हुई बाते भूल जाते कहीं मरतावा तो जनाब मुसा के वापयातें इतने बिख्रे हुए इतने सुर माजल की एक सुरह मुसा आ जाता उसके अंदर सारे वापयात जमा हो जाते हैं लेकिन वाकियात को चमा करना मफ्सूद नहीं था, जनाब इगराहीम, जनाब इगराहीम के नाम का सुरह मौझूद है, लेकिन उसके बावजूद सारे वाकियात महा नहीं था, जनाब इगराहीम के बाकियात दिफ्रे हुएं, सिर्फ एक हजरते यूसुफ के नाम का सुरह ऐ कि जिसको बाकायदा तोर पर मालूम हो रहा है कि एक बाइग्राफी है जो पयान की जाना है मिलकुछ शूरू से लेकर वरना जनाब मुसा के वाप रात में शूरू होते हैं तो इस अंदाज से कि बस मुसा चले जा रहे हैं अपनी जोचा के साथ रात की तारीकी में और फिर जनाब मुसा के वश्पन के वापया शुरू हो ले हैं याद करो उस वोक्त को जब हमने तुम पर ताकि इन वाखियात से अपनी जिंद्ऄ पर घौर करके अपनी आइंदा की जिंद्ऄ को मुरत्ब कर सको तर्टीब दे सको देश सको, कैसे खसारे से बचा जा सकता है कैसे नुसां से फाइदे की तरफ आया जा सकता है ये सब वाफियात इसी लिए तो जब भी तारी पढ़ी जाएगी जब भी इस सीरत का पयान होगा इनसान उस सीरत के आईने में अपने आप को देखे गा इसी लिए ये सीरत है और वक्त गुज़रा चला जा रहा है इसलिए मैं छोड़ता हूं बापी बातों को तम्हीदन फिर इंशालला आज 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 इमाम हसन ले सलाम पर और कल इस सिरसले की जो तफ्रीर होगी वो इंशालला इमान हुस्ञाला इस स्लाम पर होगी एक परता बसलबात पर मुहम्म्मद आज़ा अ अगर 11 हिज्री से लेके 11 हिज्री तक के वाकियात को आप देखें प्यगंबर अक्रम की आँख बंद हुई 11 हिज्री में कर बना है इन 50 सानों के अंदर क्या हुआ हुआ तो आज सिर्फ जुम्दा कहा हुँ तश्रीर उसकी पहलता हुआ है जब तख्त के उपर किसी का गासवाना पब्जा होता है तो वो गासव हुआ चाहता है कि ये तख्त ताज मेरी नसल में मुन्तकिल हो जाए कोई मुझ से लेने न पाए वो कभी तख्त को हाद से जाने नी देना चाहता हुआ खत्रा उसे किसे है खत्रा उसे होता है अवाम से अगर अवाम बेदार हो गए तो ये तख्त ताज मेरे हाद से चला जाएगा लेहादा उसकी सबसे पहली कोशिश ही होती है कि अवाम के अंदर कुवत इहसास मौजूद न रहे और अगर कहीं कोई तनहाई में लेट कर सोच लेता हो गोर कर लेता हो तो उसके अंदर जुरत इजहार न हो ये दो कुवतें अवाम में बाकी न रहें ना कुवत इहसास हो ना जुरत इजहार हो अगर ये दो कुवतें नहीं होंगी तो पिर ऐसे अवाम पर हमेशा हुकूमत करते रही है तो कुछ कहने वाले नहीं है यहाज़ा 11 हिजरी से 61 हिजरी तक का सफर अगर आप देखनें तो मसलसल यही किया जाता रहा कि लोगों में इहसास बाकी न रहे और अब यहां से सलाम कीज़े आले मुहम्म्मद को कि अगर ये शफियात न होती तो इहसास वाकई तोर पे मुकम्मल तोर पे खत्म हो गया होता इसकी तश्रीफ मैं कल आपकी फिर्मत में आज करूँआ है लेकिन आज अगर देखें इनका बच्पना भी अगर देखें तो बच्पने से भी वही पेरगाम आपको नज़र आएगा अभी कहवारे में हैं मिलने के लिए असाब तश्रीफ लाएं हैं आते हैं और आने के बाद पेखंबर के फिर्मत में अर्स करते हैं कि या रसूल इल्दा बच्चा बहुत प्यारा है बड़ा हसीन है लेकिन इसकी आँखों में कुछ तरा भी महसूस होती है इसलिए के इतनी देर मैं इसके पास खड़ा रहा मगर इसने पलके दी शब्की मुसलसल आसमान की तरफ देखा जाए प्यगंबर मुस्कुराएं और मुस्कुरा के कहा कि तुम्हे अतना शौूर नहीं है कि तुम इस बात को समझ सको मेरा हसुआ हसन कहवारे में लेकर लोह करें अधरूस का मुकाला बा्तुम गाई इए बचपना परогंबर के संद मौगud है और इसके बाल सना सब्हासा और आगे भाई जाएं'Mा चौदा माह के इमाम-E इह चौदा माह के इमाम हसनई अबु सुफ्यान आया है खान अली में मौला एकाइनात से मिलने के लिए किसी मामले में सिफारिश चाता है कि आप रसूल उल्ला से मिली सिफारिश कर दीजिए मौला एकाइनात ने का नहीं मैं उसे वसले में कोई सिफारिश तुमारी नहीं कर सकता है बस एक मरताबा नजर पड़ी, इमाम आशन सामने मौझूद है, का अगर आप इजाज़त दें तो इस बच्चे को वसीला बना दू रसूल तक पहुंचने को, बई काफिर था, मगर ये जानता था कि रसूल की पुर्बत हासिर करनी है, तो हसन के कदों को पकलना पड़ेगा, आप इजाज़त दें, इसको वसीला बना दू रसूल तक पहुंचने का, एक मरतबा इमाम नहीं, इमाम आशन पिल्ला डाली, और का, ऐ मिरे लाल, मैं ये अख्तियार तुम्हें देता हूं, अल्लाभ अक्बर, चौदा माह का बच्चा है, अमीर अल्मूमिन कह रहें, मैं तुम्हें अफ्तियार देता हूं, तुम जो चाहिए इस स्लसले में फैसला करते हूं, अब उस्फ्यान करीब आया, और आने के बाद, एक मरतबा श्याज़ादे के सामने बैट गया, और का, कि आप रसूल ल्लाभ आपसे बहुत महुत करते हैं, आपको बड़ा अगर आप इस स्लसले में मेरी सिफारिश कर दें, अभी इतना जुम्हा कहा था, कि एक मरतबा जैसे यद ल्लाभ जलाल के आलम में इमाम का हाथ आगे बढ़ा, मैसूस यह हुआ, कि ये इमाम हसन का हाथ नहीं है, बनके फिराओन के रुखसार पे, ये करीम ल्लाभ का तमात्रा है, ब इमान का अगर तू सचे दिल से कल्मा पढ़ ले तो मैं तेरी से फारिश के लिए तया हूँ, अगर तू सचे दिल से कल्मा पढ़ ले, अगर तेरा कल्मा ये वाज़े कर दिया बचा, ये बच्चपना है, जब बच्चपना हैं, पैगर पैसे नवा रहे हैं, तारूफ करा रहें जगा जगा अपनी आगोश में लेके एक मरतबह मस्जिद में तश्रीफ लाते हैं और निम्मर पे इस आलम में बैट गए कि हसन को अपनी गोंद में बिशा लिया खुद्बा शुरू किया गुफ्दगु चल रही है सिलसला जा रही है अब ऐसी गुफ्दगु असभा सुन रहे हैं तो आप अन्नाजा कर सकते हैं कि वो रसूल अला को सुन रहे होंगे या इस मंजर को देख रहे होंगे इसलिए कि एक मिंबर के उपर अगर दो फतीव आ जाएं आगोश मचे को बिशाया हुआ हुआ है गुफ्दगु कर रहे हैं खुदबा जारी है कि इतने म एक इन्तहाई मौजजस इन्तहाई पाकिज़ा शक्सियत दाफिल है वो आये तो पेखंबर ने खड़े हो कि उनका इतराम दिया और बड़ीब आये कैसे आना हुआ है तो या रसूल आला हजब साबिक इस्तिफादा चाहता हूँ कुछ सवालाब है चाहता हूँ कि उनके ज जाएं पेखंबर मुस्कुराएं का अगर मुनासिफ समझें तो आज अपने सवालों के जवाब इस बच्चे से ले दीजिए असाब इस दूसरे का चेहरा देख रहे हैं आज ये पेखंबर को क्या हो गया आने वाला इतना बुजर्ग है चेहरे से मालूम हो रहा है कि कोई बाकमाल शक्सियत है बााजमत इनसान है और पेखंबर बच्चे के हवाले किये दे रहे हैं कि इस दे जवाब ले लो लेकिन ये न पहँचानते हो आने वाला तो पहँचानता है का या रसूल आला जैसा आप मुनासिफ समझें इमाम हसन को साथ लिया मस्जिद के गोशे मे जाके बैट गए रसूल ने अपना खुदबा वहीं से जारी रखा वहाँ वो गुस्तगू है अब लोग कभी रसूल आला को देख रहे हैं कभी उस मंज़र को देख रहे हैं बच्चा सामने बैठा हुआ है बदूर मुटब हुआ बैठा है सवाल कर रहा है जवाब दिये जा रहे हैं कुछ देर गुदरी उसके बाद वो गुदर वापस आये रसूल को सलाम किया का या रसूल आला बहुत शुक्रिया कर रुको यह बताओ कि तश्वी हुई का या रसूल आला जैसे आप से जवाब हासिर करता हूँ वही रहज़ा वही इल्म वही अन्हाद जाने वाला चला गया असाब खामोश है जरुरत नहीं हो पा रही आखिर एक शथ खड़ा हुआ सवाल किया या रसूल आला ये मदीने के तो थे नहीं ये थे कौन जिनको हसन के हवाले कर दिया इन्होंने हसन से सवालात पूछे कहा ये खिजर थे जो अपने सवालात सब्सक्राइब चार प्रदम चलना सके तो मौली में मुसा हो जब उसको मसला पेश आता है तो हसन के दर्मादे प्याता हुआ ये तारुप करा रहे हैं ये पहष्चनवार है कि देखो किनके सुपूर्द मैं तुम्हें करके जा रहा हूं इन शखसियात को पहचान लो अग कि ठोकरे नहीं खानी पड़ेंगी लेकिन अमत ने क्या किया उसके बाद इमाम हसन की सीरत को अगर आप मुलाहिज़ा फरमाएं इमाम हसन को आप देखें इतना मजलूम मिला इमाम है कि जिसके उपर नौ मरतबह गातिलाना हम्रा हुआ हर मरतबह जब जहर दिया जाता था इमाम छे साथ महीने बिस्तर के ऊपर दरखते रहते हैं कोई तकाबल नहीं है इमाम हसन की मुसीबत अपनी जगा पर लेकिन यार लखें सीरत इमाम हसन इतनी घरन एक मजलिस पर बयाद नहीं हो सकती है लेकिन इमाम हसन करवला में आपको जो कुछ नजर आ रहा है कर्वला में जो बहत्तर आपको रज़र आए इस से पहले इतनी बड़ी तादाद में मुखलिस असाब किसी मासून को नहीं बिले परगंबर के साथ हजारों से लाखों से लेकिन ना बंदाजा कर सकते हैं बेटर यह तो तबलीः परगंबर का मौजज़ा है कमाल है वाख़ी तफ्लिव पेखंबर का कि जिनको पुरान टोक रहा हो जिनको बार बार टोका जा रहा हो रोका जा रहा हो ये न किया करो वैसे न किया करो नभी की आवास पर अपनी आवास को बुलंद न करो जब घरों में जाओ तो दस्तक दे लिया करो दिवारें कूट के जुम्हे के जुम्हे नहा लिया करो जब परिगंबर के पास आओ तो ज्यादा तेर नबेशा करो मेरा हबीब तुम से कह नहीं पाता है कुछ लेकिन परिगंबर के अपने भी कुछ काम है कुछ देर बैठके चले जाया करो अपने दातों को साफ कर लिया करो बदुदार निवास पहन के नाया करो इस सारी बाते टोके जा रही है ये तवलीग पेगंबर का मौजजा है कि जिने खुरान इस लहजे में टोक रहा है नभी ने उनको इस मनजिल के उपर पहुचा दिया कि आज दुनिया सहावी कहके सलाम कर रही है आज सलाम कर रही है ये मौजजा है पहुचा लेकिन बात अर्सकर नहीं है जिसकी तरफ आपकी तवज़वात को आसर करना है तो यही कि पहसनवा रहे थे बता रहे थे अपनी मंजिल को तुमारी मंजिल है इसको पहचा दो मैं जब याद रखो निजात तुम्हे उस वक तक नहीं मिल सकती कामया भी तुम्हे उस वक तक नहीं मिल सकती कमाल तुम्हे उस वक तक हासिल नहीं हो सकता जब तक उन हस्तियों से वापस्ता ना हुजाओ जिनका मैं तारुफ करा रहा हूँ एक ही मिंबर है एक ही मजमा है लेकिन पैगंबर का अंदास देखे जब ये सामने आते हैं कहते हैं छूटना बोलना थोका न देना वाला वफा करना मुनाफ़कत न करना अल्ला के लिए काम को अंजाम देना खुलूस के साथ काम करना शराब न पीना जुआ न खेलना वही मिंबर वही मजमा वही मस्जिद जग्या सामने आते हैं रोक रहें चोक रहें ड़ा रहें अंजाम से बाख़बर कर रहें तंबी बार बार तंबी ये ना करना वो न करना और इसी मिंबर से नजर आए हसन सामने आ गए का इसे पहचान लो, ये मुझ से है, मैं इससे हूँ, हुसैन सामने आ गए, का हुसैन अमिन्दी वाना मिनल हुसैन, हज़ते सहरा तस्रीफ ले आई, खड़े हो गए ताजीम के लिए, ये बता रहे थे कि देखो पहचान लो, मिंबर एक है, जगा एक है, मगर तुम नसराते ह तो ढोता हूँ, रोता हूँ, तंबीर करता हूँ, ये नतरा आते हैं, वसाइभ बयान करता हूँ, पहचन वा रहा हूँ, जन्दम भाटने वाले और हैं, जन्दम बाटने वाले और हैं. गाव Payal कावे दूर पढ़ पढ़ने वाले, कहा जिन पर डूर पढ़ी जाए आए यह जिरी कावे में पैदा हो हाँ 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 कि अनल ओसे दियाद लिदावार जिर मुर्दावार वर्यादरिया आप औरों की बात मुझाने में दीए खुद हज़रत अबु तालिब के घर में और भी पैटाय अबु तालिब के तालिब जाफर अकीर लेकिन क्या कि अली के बराबर ने है का नहीं है दलील का दलील तो शुरू ही से नज़र आ रही है बनावर हो इसकते हैं इसलिए के ये सब पैदा हुए अबु तालिब के घर में अली पैदा हुए अलाफ के घर में अरे तो जुम्रा कहने को ने जा रहा है जब अबु तालिब के घर में पैदा होने वाला अली ये ऐसा नहीं हो सकता तो मक्गे के चौरा हो बकरता होना है यही इंतकाम है जो लिया जा रहे हैं नौ मर्तबा मेरे इमाम के उपर गातिला नामना होगा और आप देखें कितनी जल्दी है इमाम हसन को फितने का खातिमा कर देने की कि अबी बाबा की शहादेस होई है बाबा का सोग भी नहीं मना आया बाबा का सोग बाद में मनाएंगे तो इन Beimber के ओपर तश्रीफ लाए इसलिए कि वत वह रहा ए कि बस नो ये जो अमाम के आखरी AYYां मुजभे बस इसमें हमला करने की जो ऊपका की या उड़ी है इसके बार अपार कि एूब की हिशार पांड़ को अपर बांइब एठ को को पांच हजार का सरदार बनाया सभी इसको अगले पांच हजार का सबसे पहले एक को रवाना किया तुम जाओ आगे अभी गयब हुए ज्यादा देर नहीं आई कि महां से पैगाम आया मौला उसने रिशुत ले ले लिए दिख वेरा अबैदुल्ला इबने अभास को रवाना किया अबैदुल्ला इबने अभास तो भै की शख्सियत हैं मौला काइनात के शागिड़ हैं बाहर के नहीं हैं और इनको सरदार बनाने का एक मकस्द ये भी है कि अबैदुल्ला इबने अभास जाती तोर पर ठाके में शाम के हाथों बहुत नुक्सान उपा चुके हैं समराई अबने जुन्दक के जलिये से जो हमले हुए हैं मुक्तलिफ शेहों के उपर पस्तियों के उपर जहां बेगुणाहों को पत्ति किया गया माँ अबैदुल्ला इबने अभास के घर पर जब हमला हुआ तो इनकी जोजा की आगोश में दो बच्चे थे थे दो शीर खार ऐसा जुल्म किया हाकिम शाम के सफाक कारिंदों ने उन बच्चों को ऐसे शहीद किया है कि बच्चों को उठाया और प्रांग पकड़के माँ के सामने बच्चों को दो टुकड़ों के अंदर तख्रीम कर लिए नहांसा एक आग इसी जो इनके सीने के अंदर थी बनियों महिया से इंतकाम देने दीवानी हो गई जो जाओ जहनी तवाजन बिगड़ गया उनका अपने बच्चों को ऐसे शहीद होते हुए देखा सामिए प्रांग अदर अबच्चों को खुक्मरा बनाया उनके हाथ में प्यादा बीस से पेश साला बनाया तुम जाओ पहुंचे कितने नाजुक हादा थे मेरे इमाम के सामने में ये जरसा आपके जहनों को खीब लाने की जाओ वहाँ से आने वाले आए डेलिगेशन आया मुलापात की कवेल ट्राइब में आप पास तुम इतनी बड़ी शफियत हो क्या करो बच्चे तुमारे गए जोज़ा तो दीवानी हो गई अगर हमारे साथ मिल जाओ दस लाक देरहं देहतरीन खानडान में शादी जिस सुब़े की चाओ उसकी कवर्नरी ये तीन चीज़ें ऐसी हैं कि जिसके एवज उबेदुल्दा इवन अबास ने अपने वफादारी को तब्दीर कर दिया अपने एमान का सुधा कर लिया लोग करते हैं क्यों इमाने सुलो करिये क्यों इमाने जंग ने की और इसके बाद जब इसकी खबर यहां पहुंची अब जासूस प्रूस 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 उनके हाँ इतना आया हम यहां रह गए हमें कुछ भी नहीं मिला तो उन्होंगे अपने ही लशकर के ओपर हमला कर वी लगा अपने ही लशकर को लुगना शूरूब किया नतीज़ का हुआ कि इमाम हसन के ओपर पहला खातिलाना हमला हुआ मुसल्ला खीच दिया गया पीर चलाया गया अगर आपने अपने लिबास के नीचे जिरा न पहनी होती तो वहीं शहीद हो गए होते है पहला हमला है जो इसके बाद साथियों ने इमाम को हलके में लिया महफूस किया यहां से मदाइन मुन्तखिल किया इसलिए के मदाइन में साथ इबन मसूद सकफी गवर्नर है जो चाहने वाले है मुदार इबन अबु उबेद सकफी के चचचा मुदा काइनात के दोर में भी दोर ने लेकुते हैं चाहने वाले हैं भरूसा हैं उनके ओपर उनके घर में पहुँचा दिया किया अला इतनुमा घर है उनका वो कहते हैं कि मुदा मैं आपकी हिफाज़त करूँगा और खल्प किसी खेर को आने नहीं देता खरी लेकिन ऐसे में भी मुसल का एक शिया आता है सोपल शिया और आने के बाद कहता है कि मुदा मेरी दावत कुबूर फरमाई ये मजबूर किया और इस तरमियान रास्ते में हमला हो चुका है जिसके मुदालिक आपको मालूम है कि ऐसा खंजर था जो रान अफ्दस के अंदर पेवस्त होके हड़ी तक पहुँच गया तो इतना खून बह गया कि इमाम भश कर गया मुसल का ये शक्स आता है का मुदा मेरी यहां तश्रीफ लाईए इमान को दावत देता है सब कुछ जानते हुए पश्रीफ ले गए इमाम फिर जहर दिया गया इस जहर सभी बस दौा करते है माबूद अली मेरा काम मुकमल नहीं हुआ अली मेरा काम मुकमल नहीं हुआ पर दो-ती मिनट सुने इसको पिर आर्स करता हूँ इसके बाद पिर वहां से जहर बेजा गया का ये जहर नाकाम हो गया, दूसरा जहर दो, वो जहर लेकर कारिंदा आ रहा था, रास्ते में, तो सिपाई सो गया, उसके उपर भेड़िये ने हमला किया, खलाक कर दिया उसको, वहां से एक चाहने वाला गुजर रहा था, उसने देखा शामी लिबास में एक शखलाक हुआ जरूर Laboratory जहां से तलाशी ली, वो जहर मिला, वो खत मिला, वो जहर खत लेकर एमाम के खिछनदना आया मौला ही जहां से इस शखस के नाम, मदाइन के इस शखस के नाम, यह खत लेकी आया था, यह आपको जहर देने की इराद़ रधता था, छुपा लिया इमाम लेवसे नह उसको वासे ले जहनुम किया। फिर मज़िद के अंदर तश्रीव फरमाएं। नाबीना शख्स दाफिल होता है। हाथ में असा लिये हुए है। इमाम के खरीब आता है। और असा में नीचे मीख है जो जहर में बुझी हुई है। अंदा कौन उसके ओपर शक्त करेगा। आके इतनी जोर से इमाम के पाई अफदस के अंदर वो मीख पेवस करता है कि उस जहर से च्छे महीने तक मेरा इमाम तरहता है। तो मजलुमियत आपको बताओं। इंसान जब बाहर के दुश्मनों से नुफसान उठाता है, परेशान होता है, तो उसे घर में आके कुछ सुकून मिलता है। इसलिए का ज़या है, घर सुकून का मरकज है। तुमारी जोजा हुनना लिवास लखुम वांतुम लिवास लखुम। और तुम्हारे लिए लिवास की हैसियत है तुम उसके लिवास की हैसियत हो लेकिन इमाम जब घर में तश्रीफ लाते हैं बाहर जमाना दुश्मन है और घर में खुद जौजा दुश्मन की तरफ से गातिल बनी होगी है अब अन्दाजा करें ऐसे माहौल में करमला में जो मजमा आपको नज़र आ रहे जो मुखलिस अचाप नज़र आ रहे ये नतीजा है इमाम हसन की दस साल के पुर्मानी का इमाम हसन की तरफियत करन दीजा ये हालात हैं कि जिनमें इमाम कुस बलके सुल्ह करनी क्या पड़ी ये जुमला तो हम इस्तमाल कर लेते हैं असल में ये कहना नहीं चाहिए इमाम ने सुल्ह नहीं की इमाम से सुल्ह की गई थी इसलिए कि दुश्मन ने सफेद कारस भेड़ दिया था आप इसके उपर शरायत लिख ले और पहली शर्ट ही मो लिखी छे सरायत और अमाम ने लिखी है सबकर बयान नहीं हो पाएगा वक्त नहीं है लेकिन पहली शर्ट हाकिम शाम को गुरान और सुन्नत पे चलना पड़ेगा रही है ज़रत तवज्जव बर्माएगे मैं ये एलान यहां पे करूँ कल से मजलस में मातम दी होगा कल से होगा का मतलब यह है कि आज तक नहीं हो रहा था का आकिम शाम को गुरान और सुन्नत पे अमल करना पड़ेगा उसने दस्तखत किये यह दस्तखत नहीं किये इमाम ने इतराफ करा लिया कि आज तक ना गुरान पामन हुआ ना सुन्नत पामन हुआ उसके बाद बड़ी बाते चलती है भाई भाई है आज तो बड़े मारे चलने है हैं दूसरी शर्फ मेरे बाबा के उपर जो दुशनाम किया जाता है उस सिलसले को रोकना होगा दुश्मन के दस्तखत करा के इहतराफ करा लिया कि मिम्बर नुमा बुलंदियों से मेरे वालिद गिरानी के खिलाफ नफसर रसूल के खिलाफ कैसी कैसी गुश्दाखियां की जाती है यह उपूमत जब तक तू जिन्दा ये तरे पास है उसके बाद हमारी तरफ पलटाएगी मैं जिन्दा रहा तो मैं हाकिब रहूँगा नहीं रहा कि मेरे भाई हुस्दाखियां की तरफ हुकुमत पलटे शनायत है दुनिया कहती है तास्र देने की कोशिश की जाती है यह बयान करने की कोशिश की जाती है कि इमाम हसन शुचात भाई जैसा अंदाज नहीं था अगर इमाम हसन नवोसब दिल्ला हिमाम हसन जैसी शुचात होती हिमाम हसन जैसा अंदाज होता तो फिर कुछ और मनज़ नज़र आता अरे आपने गोर नहीं किया जरा यह तो देखिए कि इमाम हसन से किस चीज़ का मुतालबा हुआ है इमाम हुसािन से किस चीज़ का मुतारवा हुआ है हसन से हुकूमत मागी गई हुसین से बैयत मांगी गई नहीं को जब बनाए हुसन से हुकूमत मांगी गई हसन जैसे सखी के लिए ये मुम्किन नहीं है कि साइल हाथ भैलाए हुए हो तो हसन उसे महरून कर दे है लेदा हुकूमत की खैरात दुश्मन की छोड़ी में डार के कहा कि जा अगर हुकूमत चाहिए तो ले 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 खुदा की तसम अगर हसन से बैयत मानी गई होती तो फातह करबला हुसेन न होते फातह करबला हसन इबन अली होते यह बात नजर आई यह आपको नजर आएगा कौन शुजा आईए शुजात अल्ला हुक्पर शुजात देख रही है में लाने जमल में आईए पहला ही मंजर है या मौला हज़रत मौमल हनफिया से कह रहे हैं हैं मेरे राल खुद बाने अजर अलागा में मौझूद है अपने दाटों को दाटों पे जमाए रखना आखरी सब के नजर रखना अपने सर को अल्ला की राह में आरियतन दे देना कलम बढ़ाते से ले जाना आगे बढ़ना इस बात की परवाह ना करना कि दिसमन की प्रादात कितनी है फत्खो जफर अल्ला के हाथ में तुम पढ़ाते रहना मुहम्मद हनफिया जैसा अश्जय अरग आगे बढ़ा लगर तीरों की इतनी बारिश हुई कि पलट आए फिर इमान ने कंदे पहाद रखा फसीना पोचा शेयत का शर्मत पिलाया का मेरे लाई जाओ आखरी सब पर नजर रखो आगे बढ़ो और कोने मुहमद हनफिया मामूली नहीं है मामूली शभ्सियत का नाम नहीं है शाम में एक मुर्टबा मुहमद हनफिया मौजूद है और ये बहस हो गई ये गुस्दुगू हो गई कि यह जाला बड़ा पहरवान कौन है यह जाला तागत वर कौन है जनाब मुहम्मद हनफिया बैठ गए का जो हैं सब को बुला लो जितने हैं उन सब को बुला लो बुला लिया गया कब मैं बैठा हुआ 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 ह जबान से कुछ नहीं का बस ऐसे चेहरे अग्दस इमाम हसन की तरफ घुमाया बाबा का इशारा देखा बस एक मरतबा रखावों पर जोड़ दिया और अब जो इमाम आगे पुहें तो ऐसा लगता था जैसे मेलान में कोई पिछली कौन गई हो एक लबहें के अंदर सफे मु नहीं हमना में भी हसन थे मैसला में भी हसन थे खर्व लबहें हाँ हसन थे आखरी सब में भी हसन थे खरी पहुचे एक ऐसा बाद किया कि उटके दोनों ठांगे काटके लगदी रापस आए अशकर को मुंत शिर करके मुहम्म्द आखनकी की नजरे जमीन में बढ़ देई प अम्मण अनफिया, मतम अपने से नगाया एक तो जिम्ला का है। क्या खुब सर्थ decnnood बाद है। का दोस्त सिर्फ वो नहीं है जो दोस्त की परेशानी में परेशान हूजाे। हकीरी दोस्त वो है जो दोस्त की काम्याबी पर खुश हो. दोस्त सिर्फ वो नहीं है जो दोस्त की परिशानी है परिशान हो जो दोस्त की कामियाबी पर खुश हो वो दोस्त होता है और उसके बाद का मेरे लाल शर्मिंदा ना हो पशेमानी के ज़रुवत नहीं है मुकाबला बराबर वालों होता है तुम मेरे बेटे हो ये मुहम्मद का बेटा है शुरा पर मुहम्मद वालि मुहम्मद और इसी लिए जब बात सुलूप को चुकी जमाना आगे पड़ गया तो हाकिम ने एक खत लिखा रहा और उस खत के अंदर लिखता है कि देखो खवारिज फिर सज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज किया ये आपके बाबा के मुकाबले पर आए आप इनके खिलाफ महास तैयार करें जंग करें इनके खिलाफ शपाहियों की जरूरत होगी तो मैं फराम करूंगा इमाम ने इस ख़त का जो जवाब दिया है उसका एक ही जुम्ला कहा अगर मेरे पास अंसार और रुफुका होते और मैं जंग करने का इरादा कर लेता तो ख़वारिच को बाद में देखता पहले जंग करने के लिए तेरी तरफ आता इसलिए कि तू खवारिच से बड़ा फितना है ऐसा है एलान जंग जहां तादार भी बहुत कम है जहां चाहने वाले भी बहुत कम है यह आलम है तो ऐसे मनाज़र आनी पाए कि शुजात है इमाम इहसन दुनिया को नज़रा आती है वरना हर लुख पर देखें सखावत का अलम क्या है दो मरतबा इमाम ने तारीख में यह दर्स किया तारीख में यह अमल कि अपने सारे घरवादों को लेकर घर से बाहर पशीफ ले आए और मदीने के फुकरा को आवास देखे का मिरे घर के अंदर दाखिल हो जाओ और जो तो अपनी सखावत का रोख दिकाने के लिए हाओकि ÖNRA मदीने का रुप किया वो icons कर दिया किया आएगा उसे हश्ब चुफिख एनाम दिया जाएगा लोग मिलने के लिए आ रहे हैं इसलिए कि ऐसे तो आपको बहुत मतला हैं या खाहिशात की जिंजीरों में जिक्ड़े हुए अपने नफस के असीर अपने एमान की कष्रियां अपने सरों पर रखे हुए दर्वारों कर रुख करने वाले बनी उमया के दिस्तर खान की नुची हुई अट्डियों पर अपने जिंदगी गुजारने वाले तब पहुंच रहे हैं अटा किया जा रहा है दिया जा रहा है सब को इमान को पेगाम बेजा है कि सबाएं हैं आप तश्रीफ नहीं लाएं सबसे आखिर में इमान को श्रीफ ले गए जब इमान पहुंचे तो अपने दरवारियों को अपने तमल्लुख बास चापलूसों को खुशामदियों को मुखातिप करके कहता है तुम्हें मालूम है ये क्यों सबसे आखीर में आएं ये सबसे आखीर में इसलिए आएं है कि हमारा खजाना खत्म हो जाए और जब ये आएं तो इने देने के लिए कोई तफ़ा हमारे पास ना होगा उसके बाद अपने खाजन, खजानची को देखा हादिन की तरफ निगा की का जितना अब तक सब को दिया है उतनी मिखडार में तनहा हसन के लिए लेकर आओ इमाम हसन के लिए उतनी मिखडार में तनहा लेकर आओ इमाम मुस्कुरा रहे हैं कुछ बोल नहीं रहे हैं इमाम के लिए लाया गया है इमाम के खित्मत में पेश लिया इमाम ने कुबूल कर लिया जब देख लिया कि इमाम ने कबूल कर लिया है तो एक मरतबा बड़े फखर के अंदाज में कहा कि इतना मैंने सब को दिया है इतना तनहा हाँ को दिया है इसलिए कि मैं हिंदा का बेटा हूँ इमाम मुस्कुराए, खड़े हुए वापस जाने के लिए ख़दम बढ़ाया था कि इसका एग गोलाम आगे बढ़ा और इमाम की नालैन को सीधा कर दिया इमाम की नालैन को सीधा करके रख दिया इमाम में महब्बत की निगा से देखा सर पे हाथ रखा गुलाम इसका है खिद्मत मेरी कर रहा है गुलाम इसका है खिद्मत मेरी कर रहा है जतना सब को दिया था उतना इमाम को दिया था इस खिद्मत के रिवस इमाम ने वो सब गुलाम को अता कर दिया नहीं तवज्ज़ परमाएं सारा दर्बार एक दूसरे को देख रहा है सब के चेहरे का रंग फख हो गया एक मरतमा घुसे की लखी रहा हाकिम के चेहरे पर उपहने लगी इमाम को मुखादित करके का ये आपने क्या किया मैंने सब के बराबरा आपको दिया था का ये तेरा खुलाम है इसने मेरी खिद्मत की हम आले मुखाद बगहर उजलत के कोई खिद्मत नहीं लेते ये मैंने इस्सा अता कर दिया ये मैंने इस्सा अता कर दिया उसके माँ मुस्कुराए दर्बार में नज़र डाली वो ये कहते हुए दर्बार से निकल गए तू हिंदा का बेटा है मैं साथ अमागा में बेटा हूँ सलावाद बड़े मुहम्मद वाल इमाम एक मुखा हुआ रहे इसके बयान का इस वक्त महल नहीं है कि जब इमाम ने खुद्बा इशाष पहिमाए मगर ये दो ऐसी हजीमते हुई ये दो ऐसा नुफ्सान इमाम की तरफ से उठाया कि इसका इनत्काम लेने का जजबा है जो दिल में मचल आए किसी तरह इमाम से इसका इनत्काम लिया जाए लाज़ा शाम में जाकर अपनी वली एहदी का यजीद के वली एहदी का इलान किया और उसके बाद पुरी स्कीम तयार हुई कि अब इस तरवार में हसन को बुलाया जाए और अपनी बेज़ती का इंतकाम लिया जाए इमाम हसन को तरवार में आने की दावद दी गई शाम आने की दावद दी गई और पहले से पूरा सावश तयार है सिपाई हमारे हैं तलवारे हमारी हैं इबने असीव ने लिखा कि एक हजार नंगी तलवारे थी जो किसी हुई थी बर्बार में ताकि इमाम दाखिलों तो इन तलवारों की चमक देखका इसलिए जानते ही नहीं मालूमी नहीं है है जब इमाम को खत्र लिखा तो ने जो यह लिखा है मौलाय का इना कर शक्रा आए कि तूने यह लिखा है कि तू मेरे ऊपर कि एक लश्कर जर्रार लेकर हमला करेगा तो तेरा यह जुम्ला पढ़के मुझे हसी आ गई तेरा यह जुम्ला पढ़के मुझे हसी आ गई तू अबु तालिब के बेटे को जंग से डा रहा है अबु तालिब के बेटे को जंग से डा रहा है अलुमा मौझे हैं मुझेन मौझे हैं इन सब के सामने आज नाओ खूति आज आग एप लिल्मा मुझे तदूब की तदूर के अज़निए ह आज इन्तिकाम लेना है हसन दर्वार में दाखिल हों कोई पर्दा ना उटाना कोई सलाम ना करना कोई इस्तराम ना करना कोई तवज्य न देना औजब दाखलूं तब तम तयार किया गया है इदर عمر बिनास मौजूद है इदर मगैरा इπन शेवा मौजूद है इदर عمر बिन हुरेस मौजूद है इदर उदबाय इभन विश्यां मौजूद है कि तुम सब तयार गरो जैसे ही वो आएं अपनी अपनी शान बयान करना हमारे भुजर्ग इतने रईस थे इतनी दौलत थी इनके वालिद क्या थे जमीन पर बैट कर फखीयों के साथ खाना खाने वाले फखीयों के साथ रहने वाले मामूली खदर का लिबास पहने वाले जो की सूखी रोटिया खाने वाले का इस अनास से तोहीं करना ये अजीब बात है दुनिया समझ नहीं पाई आएक तक मुला काईनात ने जब भी अपना तारूफ कराया जब भी कहीं मात आई जब भी किसी ने पूछा ये का तारूफ जान के क्या करोगे एक फ़कीर है जो फ़कीर के साथ वाइफ़ हुआ है या जीब बात है अली ने अपने आपको बहुत मरतबा फ़कीर कहा मगर तारीख आज तक जब अमीर के के खुबार रही है अपने अपने हमाले देना आज मामूज बिल्ला साब शकूरी इमाम हसन को बोलने नहीं देना शाम की तारीखियों में फातिमा के लाल में गदम रखा मरकज अनवार शक्सियत शाम में दाफिल हुई अब जो इमाम दर्बार में दाफिल हुए हवा का एक तेज जोंका चला पर्दा खुद वखुद उड़ गया इमाम मुस्कुराए दर्बार पर नजर डाली कहा ये तेरी रियाया है ये मेरी रियाया है राफिल हुए वो जो सुरीय कहा था कोई ताजीम न करे सबसे पहले वो खुद ताजीम के लिए खड़ा हुए ये खड़ा हुआ तो वजीर खड़े हुए अमीर खड़े हुए मुसीर खड़े हुए दर्बारी खड़े हुए गुराम खड़े हुए साय दर्बार इवाद की ताजीम में खड़ा हुए बात में जम्याँ इवाद का श्रीव ले गए तो खड़ ना कोगे का मैंने कहा भी था ताजीम ना करना क्यों खड़े हुए भुजुने झा खड़े हुए तो एक मर्दवा जैसे कहीं खो गया का मुझे नई मालूम में क्यों खड़ा हुआ लकिन जैसे ही हसन ना दरबार में पद्धन रखा मुझे यू महसूस हुआ के यह हसन नहीं है ये रसोल उल्ला है ये रसूल उल्ला है कि मैं रसूल उल्ला के ताजीर में ख़ड़ा हुए है मैं अचुर्च क्षो आई मैं आंचु wok een शुरिफ के गाल जा रही है बस जैसा की पहले से तईसा है सबसे पहले अमृ बनास ने बोलना शुरुँ किया गुस्ताखियां करता रहा है इस ये जो मैं आपके खिद्मत में बेयां कर रहा हूं मुफ्तसर अलफाज में इसले के वक्त रही है सब को छोड़ते हुए जो मालूम ही निए कि नियर होगी पड़ते हुए वो बस आखी मगरा एक मतबर से लवाद पढ़े मुहम्माद तबरसी ने इसको तारीख का सबसे बड़ा मुनाज़रा परार दिया है तारीख का सबसे बड़ा मुनाज़रा है मोगरा इबने सबसे पहले अमर बिनास गुस्ताखियां करने शुरू की मुला काइनात की शान में ऐसी ऐसी गुस्ताखियां की कि बस मैं बयान भी नहीं कर स हुए तहमूल के साथ एक एक लफ को सुन रहे हैं खामोश हैं जब सब कुछ बोल चुका तो दरवार में से किसी में कहा कि मौला आप ने इसका जवाब नहीं दिया आप ने इसका जवाब नहीं दिया बस एक मरतबह निगा उठाई अमरे आप नजर डाली दरबार को देखा तुम ही बताओ क्या यह मेरे जवाब के लायब है फिर अमरे आज से मुफातिव हुए का तू वही नहीं है कि जब तू गहवारे में था तो चेनत आवा किया था मुझे जवाब ही मेरे जवाब के लाया था अभी इतने जो बदमुस्तसर करना हूं लगवाब नहीं है मुझे यह पहले बाद छोड़नी चाहिए ते पीश में कुझे लेकि क्या करूं एक मजिस के अंदर कितनी सीरत बयान हो सकती है तो जैसे यह का एक मतलबा हाकिम दर्म खामोश हो जा अभी इतनी बात हुई थी अब जो देखा के मामला उल्टा हो रहा है तो आमर बिन हुरेस प्रेलू में खड़ा हुआ था एक मतलबा तलवार निकागी और तलवार अलम करके हवा में लहराता हुए का हसन अपनी जमान को खामोश करो वरना देखो नहीं पर तलवार चलाएगा तू तलवार चलाएगा तलवार चलाने की धंकी देरा आ है तू तलवार चलाएगा तेरी तलवार को उस पर भी नहीं चली जिसे तूने अपने ही हुज्रे में अपने ही प्स्क Неक really can yes ओपे गेरत तेरी तल्वा तो वहां नहीं चली जहां तल्वा जिलने की रखी देरा है खनुत की बात थी अगर ऐसे गुस्ताखी न करता तो राज राज रह जाता मुगरा इबने शेवा आगे बढ़ा का हसन तुम बहुत बोल लिए तुम ने बहुत बातें कर ली बस अब खामोश हो जा और ये कह के मौला काइना की शाम में गुस्ताखियां करने शुरू की तेरे दिल में तो इनाल होना ही चाहिए इसलिए कि तू वही तुल है जो अभी चंद रोज पहले अपनी मा को धखके देकर पूछ रहा था बता मेरे असली मापका नाम क्या है चा तू वही नहीं है अभी पूछ रहा था कुछ दिक पहले और इसके बाद छोड़ता हूं बादी गुफ्तुबू को एक एक को जबाद दिया और फिर एक मरतबा इमाम में अपने खुजबे का आगास किया अल्लाहु अक्बर में जुल बलागा में मौला इर्शाद फर्माए हम कलाम पर हाकिम है कलाम की रगे हम से भूटती हैं कलाम की जड़े हम पर मुंतही होती है इमाम कलाम कलाम इमाम बस एक मरतबा बहुना शुरू किया का ऐ लकड़ी के तख्टे के उपर बैटकर लकड़ी के तख्टे के उपर बैटकर लोगों के जिसमों पर हुकूमत करने वाले सुन सुन अगर सुनना चाहता है इननल अर्श सरीरी वल अहमद उ जमीरी वाली उन अमीरी वल हुसैन उ वजीरी वाल चिबरील उ फखीरी लकड़ी के तख़ पर बैठकर हसन का मुकाबला कर रा है मेरा तख़ अर्श आजम है जमीर मेरा मुहम्ब अर्वी है अमीर मेरे अलीयम मुर्तुजा है मजीर मेरा भाई हुसैन है और चिबरील हमारे दरका सभीर है तर पर एक बसमे को खिता किया एक निजाहे खिलिट टाली का चा देखते हो क्या सुनते हो तुमने इनके गुस्कुष सुनी मगरीब को मगरीब बना दूं इराग को साम करतों साब को ए्राग करतों अब यह तो चुम्मा नहीं कहा था यह तैंट अफ़ा यह तुमद्वीया नहीं करते कहा है तो आमने यादी में दोगे मजिने में बैदी हुए है रादरी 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 महम्मध भाले महम्मध सरवा महम्मध महम्मध रादरी महम्मध मजमे में बैटी हुई मगों गतर्वियां बेवेरत इतना चुम्मला कहा था कुनफयकून के मजहर हैं इतार उसबाने अबतर से अनफास निकले हपीपतें बदल गई बस एक मतबाः शर्मा के बदल निकलना चाहा का रुप जा पूरी सदा सुन जा पूरी सदा सुन वो जो घर पे बैठी हुई तेरा इंतजार कर रही थी वो मर्द बन चुकी है दुनिया अभी तक कहने बैठ के मुझजात ही की बात कर रही है ये जानते थे कर नहीं जानते थे ये पता था कर नहीं पता था रे तुम अभी पहचानते कहा हो जो वाकिया का मोहताज हो उसे हसन नहीं कहते वाकिया जिसके अरफास का मोहताज हो वाकिया के मोहताज नहीं है यहाँ बस अजीदों खत्म हुई बस तो को माज़रत चाता हूँ मुझे एहसास नहीं हुआ कि कितना नहीं पड़ता चला जा रहा हूँ लेकिन वो इमाम क्या फ़जाई ने इमाम के क्या पयान किया जा सकता है तेने मुझे सर वक्त में मगर आज उसी इमाम की शब शहादत है अल्लाओ अग्बर कैसे पसाईब है जो इमाम के पड़ए मैंने अर्स किया कि कैसे कैसे हमले घर जिसका इनसान का घर मरकज होता तैसकून का मगर जहां घर में आलब यह हूँ अल्लाओ अद्तिवर दो मरतवा जहर दिया जोदाब इंदेर शस्तियों और इस दोनों मरतवा के जहर में नाकाम हो गई अभ्यमाम ने अब खाना खाना घर में छोड दिया था खाना या ours लिए उम्मस फरवा के घर काते पे जनाब ज़िग से खाना है करता है, क्या मसाहिभ हैं, मगर बस मसाहिभ का भी वक्त नहीं वचे है। पंच-छाथ मेना कशलीग है, परखने के लिए नहीं है, अगर अहसास हो जाये तो जुम्ले भी का दाफी है। कैसे मसाईब है मेरे इमाम के, कैसी मुसीवत हैं जनसे इमाम इन हसन गुजरे हैं, भै इतना समझ लीज़े, कि एक दिन जब इमाम इन हसन गाफिल हुए, तो देखा कि इमाम इन हसन बड़े फिक्रमन्द है, कुछा भाई, क्या बात है, बस कुछ गुफ्तगू हुई, उसके इमाम हसन जारो खतार रोने लगे, गिरिया फर्मा रहे हैं, रो रहे हैं, इमाम इन हसन ने का, भाई, हसन क्यों रो रहे हो, का भाई, मुझे वो वक्त याना रहा है, जब आपके जिगर के टुकले कट-कट के तस्त में निक लेंगी, मैं उस वक्त को याद करके रो रहा मैं इतना सुनना था, एक मरतबा इमाम हसन ने का, एभाया हसन, हाँ, तुम उस वक्त को याद करके रो रहे हो, मगर जब मिरी शहादत होगी, मैं प्यासा नहीं हूँगा, मैं अकेला नहीं हूँगा, मगर हाए, मैं उस खरीब को देख रहा हूँ, जो वतन से बहुत दूर आलम गुर्बत में, जलते हुए सहरा में, तीन शबरोस का प्यासा शहीद है, दोनों भाईयों ने बिले में पाहिटा दी, इतना गिरिया किया, इतना रोहे, रजीजों, इमाम हसन के मसाइब, इमाम हसन की मुसीबतें, बस कैसी, क्या मसीबतें बयान की जाएं, ताबू त एक मौला का जाकिर है, खतीब अब्दुजहरा, बहुत मशूर है, बहुत इससे बातें आपने सुनी होंगी, एहले मिंबर से, अब्दुजहरा, शहाजतें इमाम हसन की मजलस खताब करना है, बड़े मसाइब बड़े, बड़े बड़ा गिलिया हुआ, जब मसाइब घर पहुचा, सो गया रात में, तो इमाम तश्रीफ लाय खाब में, और आने के बाद का, अब्दुजहरा, तुने मेरी सबसे बड़ी मुसीबत नहीं पड़ी, मत तड़ब गया, तड़ब के कहता है, मौला, मैंने आपकी हमसार मुसीबत बयान की, का नहीं, तुने मुसीबत पढ़ी, के जहर का असर ये था, के कलेजे कटुकुडे कटकट के निकल रहे थे, मौला, मैंने ये मुसीबत पढ़ी, के बेहने बेचैन थी, जैनों को किसी तरह परार नहाता था, मौला, मैंने हर मुसीबत पढ़ी, का नहीं, मगर सबसे बड़ी मुसीबत कहा प वहाई मुसी शहीद था मैं हुसाइन का चेहरा देख रहा था हुसाइन मेरा चेहरा देख रहा था का मेरी उस मुसीवत को जरूर बयान किया अगर इस लिए के हम दोनों भाई कुछ कर ना सकते थे मगर इस आदम में अपनी वालिदा को देखा वालिद के गरे में रसी देखी लादारो आज उसी हसन का मातम है अभी आपने जाकिरे अफ़ल से मसाइब सुने आज कासिम की यतीमी का मातम है मगर कासिम की यतीमी सारे तीन साल का कासिम है कि जब यतीमी की गंद खज़र पहा गई है कासिम यतीम हुआ कभी हुसेंद ने अपनी आभोश में लिया कभी अभास ने अपनी आभोश में लिया कभी जैनब ने आभोश में लिया मैं कहूंगा है कासिम बहुत बड़ी मुसीबत है मगर बहुत गोट में लेने वाले मौजूद है मगर हाए करवणा में सकीना की यतीमी कोई सर से चादर ले रहा है कोई गोश्वारे लूट रहा है कोई मुपत माचे मार रहा है हादादार हो अजीब आदम था एक मरतबह मेरा इमाम तरफ के कहता है मेरे भाईया हुसैन को बुलाओ हुसैन आए एक मरतबह आकर रोना शुरू किया कभी सीने बसर रहते हैं कभी रुसार से रुसार बनते हैं रोते हैं एक मरतबह हुसैन भी रोने लगे का हुसैन सब रोएं तुम न रोना तुम न रोना का भाईया क्यों का तुम्हारे रोने से अम्मा बेचे रहें तुम्हारे रोने से नाना बेचे रहें ए भाईया हुदा हाफिल वसीयतें करना शुरू की वसीयतें मुकमल हुई हादा लारो वो वक्त भी आया कि आपका इमाम इस दुनिया से रुखस्थ हुआ जनादे को खुस्ल दिया गया कफ़न पहनाया गया गर से जनादा पर आमद हुआ मगर फिर किसी खातून के इसारे पर तीर चेहे और या जीब जनादा था जो घर से निकला था मगर कुछ देर के बाद घर में वापस आ गया जनादा ने देखा मतलब के लिए जूला कहा मैंने तो बहिया को सफेद कपन पहनाया था ये सुरु कैसे हो गया सत्तर तीर जनादे में पेवस्थ हुए बस जनादा रोती जाती थी एक तरफ हुसैन मैचे थे एक तरफ जनादा थी दोनों भाई बहन मी के तीर निकाल रहे थे मैं कहूंगा ए बीबी आज तीर निकाल लिए इसलिए के हाथ आजाद है मगर कर्वला में एक ऐसा लाशा मूँ के पल गिरा होगा जल्दी होई रेथ होगी तीर जिसम में बेबस्थ होगे और जैनब कह रही होगी ए भाईया मेरे हाथ आजाद नहीं वरना तेरे बदन से तीर निकालती ए मेरे बजाए लीजिए तामू ताया जियारत करें मगर आहिस्ता कंधा जीजेगा इस लिए कि मुरे इमाम बदन शखनी है तीरो होगा Woah! वर्बत! Woah! मुसीबत ! यासन यहासन, यासन, यासन! य हसे लेग्सेन temas अोगे अ करो對啊 कं़ा योð युख वर तो युख यायसे यासे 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 यह सर, याख रॉ सर, यह सर... देखता महार गया, शेपद प्रसुन दूसरा, वह सने सबस कबारं। बेखता मार गया से फिर सुले दुसरा वह सने सबस कबाब जहर से टुकर जिगे खुंसे कफन लाल हुआ वह सने सबस कबाब और घैसे के बार जनाजा जो निकल जाता है कब वो फिर आता है अरे कब वो फिर आता है अरे ऐसा ताबूत है ये लोट के जो घर आया वह सने सबस कबाब बेखता मार गया से पिर सुले दुसरा वह सने सबस कबाब बेखता मार गया से पिर सुले दुसरा वह सने सबस कबाब जहर से टुकर जिकर कुस कफन लाल हुआ वह सने सबस कबाब बेखता मार गया से पिर सुले दुसरा वह सने सबस कबाब बेखता मार गया से पिर सुले दुसरा वह सने सबस कबाब खोगलते हुए भाई को बहन ने देखा और तड़प कर ये कहा और तड़प कर ये कहा तेरी खुर्बत पे भाई तेरी जैनब हुफदा वह सने सबस कबाब बेखता मार गया से पिर सुले दुसरा वह सने सबस कबाब बेखता मार गया से पिर सुले दुसरा वह सने सबस कबाब मां के दुख से अभी आजाज कहां की जैनग हो गया कैसा घजग हो गया कैसा घजग आप जिनता न रहा बाई सुए खुल्ग गया वाहसन सब्ज कभा एक दा मारा गया सिप रसूले दुसरा वाहसन सब्ज कभा एक दा मारा गया सिप रसूले दुसरा वाहसन सब्ज कभा गर्दिये जहर हला हर्दे जिकर के टुकड़े और कासिन के लिए गंसनी में है गम शाम बरी का जैसा वाहसन सब्स कभा गिर्खता मारा गया से ते रसूने तो सरा वाहसन सब्स कभा गिर्खता मारा गया से ते रसूने तो सरा वाहसन सब्स कभा गिसे एक तार चराजा जब निकल जाता है कब वो फिर आता है कब वो फिर आता है ऐसा ताबूत है ये लोट के जो गर आया वाहसन सब्स कभा गिर्खता मारा गया से ते रसूने तो सरा वाहसन सब्स कभा गिर्खता मारा गया से ते रसूने तो सरा वाहसन सब्स कभा शेहने उस वर्ट जो वाजी को न रूपा होता खश्र हो जाता पपा खश्र हो जाता पपा धीर आते नजना जेप तुम्हारे मौना वाहसन सब्स कबा बेखता मारा गया सिख रसूले दुसरा वाहसन सब्स कबा बेखता मारा गया सिख रसूले दुसरा वाहसन सब्स कबा जहर से टुक्र जिकर खुस कफर लाल हुआ वा हसने साब्स कबाद ते खता मारा गया सिप रसूले दोसरा वा हसने साब्स कबाद या हसेंग, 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 या या हुसेंद, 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 निकलाता जनाजाजो, गरलाता जनाजाजो, गरलाता जनाजाजो, गरलाता जनाजाजो, गरलाता जनाजाजो, गरलाता के आया है निकला का जनाजाजो जर्लाट के आया है निकला का जनाजाजो किसी दरहा से आ लिको उमत ने सदाया है निकला का जनाजाजो गर्लाट के आया है निकला का जनाजाजो गर्लाट के आया है निकला का जनाजाजो है जहरी ने तुकड़े किये शपर के जिगर के है ने तुकड़े किये पाले है की लोका बादल जो ताबुत पिछाया है है की लोका बादल जो ताबुत पिछाया है निकला का जनाजाजो गर्लाट के आया है है निकला का जनाजाजो गर्लाट के आया है निकला का जनाजाजो है बाद ताह खैबर को ले आए बना कैदी है बाद को लेया बना कैदी है मुहम्मद पे दर्वाजा गिराया है है बें मुहम्मद पे दर्वाजा गिराया है निकलाता जनादा जो गर्लोट के आया है निकलाता जनादा जो गर्लोट के आया है निकलाता जनादा जो गर्लोट मेरा बाई बे अकबर उसगर जाब गर्लोट के आया है निकलाता जनादा जो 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 गोला असन के चुम के लब कहे देते अह्मार गोला हसन के चुम के लब कहे देते अह्मार है लबों पे जिगरे असन जाश में आया है है लबों से जिगरे असन जाश में आया है मौला हक इमाम या हसन या हुसेन मौला हक इमाम या हसन या हुसेन या हुसेन वो वाबिदे वीमार था चलने से जो नाचार था मौला हक इमाम या हसन या हुसेन आ हुसें या हुसें वो से खोँदे वो से जो खोँदे उसे अस्लात वास्लाम अला रसूल आला मुहम्मद अल्मुस्तफा रह्मत अल्ही वबराकात। अस्लात वास्लाम अला अमिर अल्मुमनीन अली बन अभी तालिब रह्मत अल्ही वबराकात। अस्लात वास्लाम अला स्यदा फात्मत अल्जाहरा रह्मत अल्ही वबराकात। असलात वास्लाम अला इमाम असले मुझतवा वर रहमत उल्लाह वबराकात। असलात वास्लाम अला मुझतवा वर रहमत उल्लाह वबराकात। असलाम अले के याँख भल्र्रिभी वर रहमत उल्लाह वर रहमत। पर रहमतुल्ह वापराकात। प्षीक आठ बजे शुरू हो जाएगी साड़े साथ बजे नमादे मगरेबेन बाजमाद और आठ बजे मिज़ित शुरू होगी आप लोगों जो समास हैं के पाबंदी वक्त के साथ मिज़िस में शिर्कत परमाएं शुक्रीज़ाद।